नमस्कार दोस्तों, PhoneRadar के एक नए वीडियो में आपका स्वागत है और मैं हूं अमित। और आज हम बात करेंगे रिलायंस के एक नए ऑफ़र के बारे में जिसका नाम है Jio Dhan Dhana Dhan Offer. अभी काफ़ी इंटरेस्टिंग नाम है क्योंकि इनका पिछला ऑफ़र का नाम था Summer Surprise Offer और उससे पहले था happy Holi happy new year. लेकिन चलिए हम बात करते हैं Jio Dhan Dhana Dhan Offer के बारे में। आपको पता ही होगा कि मैंने एक पिटीशन शुरू किया था जिसमें हमने यही कहा था कि ट्राई को सारे ऑपरेटर्स का सपोर्ट करना चाहिए जो काफ़ी अच्छे ऑफर्स लेके आते हैं। और इसके कुछ ही दिनों पहले जियो के Summer Surprise Offer को ट्राई ने एडवाइस किया था कि वो बंद कर दे। लेकिन अगर हम उस सरप्राइज़ ऑफर की बात करें तो वहाँ पर आपको तीन सौ तीन रुपये और चार सौ निन्यानवे के रुपये के रिचार्ज के अंदर आपको तीन महीने का एडिशनल डेटा मिल रहा था, जिसका मतलब ये रहा था कि आपको जून एंड तक आपको सारा का सारा ऑफर मिलता था, जैसे April to May, May to June, June to July, तीन महीने तक आपको सब कुछ फ्री मिला था। उसके बाद आपने जो भी रिचार्ज किया था उसकी अमाउंट आपके अकाउंट से चार्ज होने वाली थी। तो करीब आपको चार महीने का डेटा सिर्फ तीन सौ तीन या चार सौ निन्यानवे रुपये में मिल जाता था। लेकिन हालांकि अब ये ऑफ़र चला गया है, तो इसके बाद अब नया ऑफ़र आया है जिसका नाम है Jio Dhan Dhana Dhan Offer. और इसके अंतर्गत आप देख सकते हैं कि आपको हर तीन महीने का एक बेनिफिट मिलेगा और इसमें प्राइम मेंबर और नॉन प्राइम मेंबर के लिए अलग स्कीम्स है। अगर आप प्राइम मेंबर है तो उसके लिए एक ज़्यादा फ़ायदेमंद है। पिछला ऑफ़र तीन सौ तीन रुपये का रिचार्ज था, अब ये रिचार्ज का ऑफ़र हो गया तीन सौ नौ रुपये का, मतलब छः रुपये का डिफरेंस। और जो चार सौ निन्यानवे रुपये का ऑफ़र था वो हो गया पाँच सौ नौ रुपये का, मतलब वहाँ पर दस रुपये का डिफरेंस। लेकिन सिर्फ छः और दस रुपये का डिफरेंस यहाँ पर नहीं है, इसके अलावा एक और डिफरेंस है जो है टाइम का। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आप अगर तीन सौ नौ रुपये का रिचार्ज करते हैं तो आपको तीन महीने का डेटा मिलेगा और पिछले वाले स्कीम में आपको चार महीने का मिलता था क्योंकि तीन महीने तो आपको फ्री थे। तो यहाँ पर एक महीना कम डेटा मिल रहा है, फिर जो हालांकि वैसे देखा जाए तो काफ़ी अच्छा ही है, मतलब इसमें क्या नुकसान है आपका, तीन महीने का तो डेटा आपको मतलब सौ रुपये के आसपास पर महीने का मिल रहा है, जिसमें आपको हर दिन एक जी बी डेटा मिलेगा। और अगर आप पाँच सौ नौ का रिचार्ज करते हैं तो आपको हर दिन दो जी बी का डेटा मिलेगा। और कुछ लोगों ने ये भी सवाल मुझे पूछा है फेसबुक पर और ट्विटर पर कि मैंने अगर अपने फ़ोन को ऑलरेडी रिचार्ज किया हुआ है तो मेरे मेरा क्या हाल होगा। तो आपको कोई चिंता लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने रिचार्ज कर दिया था कुछ दिन पहले ही तो आपको वो आराम से आपको आपके फ़ोन पर एक्टिवेट हो जाएगा और अब आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आप अब रिचार्ज करेंगे तो आपको नए ऑफ़र के अंदर ही अपने फ़ोन को एक्टिवेट करवाना पड़ेगा। इसके अलावा कोई आपको सवाल हो तो मुझे ट्वीट कर दीजिए एट Amit Bhawani, या फिर इस वीडियो के नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में शेयर कीजिए और कमेंट्स अपने पोस्ट कर दीजिए। और हमने एक डिटेल स्टोरी अपने वेबसाइट पर डाली है जो है PhoneRadar डॉट कॉम, तो वहाँ पर ही आप जाकर इस स्टोरी के बारे में पढ़ सकते हैं। मैं हूं अमित और मैं मिलता हूं आपको हमारे अगले वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।